हेलो, कैसे हैं आप सभी, पूरा उम्मीद और विश्वास है कि आप सभी स्वस्त हैं, मस्त हैं और अपनी परिक्षाओं की तैयारी में जवर्दस्त तरीके से लगे हुए हैं तो आप लोगों की एक समस्या थी, कि सर चेप्टर के राइटर के नाम ता आप याद करवा दियें, लेकिन राइटर के जनम कब हुआ है, कौन राइटर का मृत्तिव कब हुआ है, उँ यादे नहीं होता है, उसका आप ट्रिक लेके आएगे, तब तहम जानेंगे कि आप ट् के लिएं, और आप आज की इस वीडियो में, इंगलीस के प्राउज सेक्ष्ण, प्राउज सेक्ष्ण जो है, 11 गुछिप्टर है, 12 गुछिप्टर के राइटरनेम याद कर लिये हैं, और आज जो है उनके जनम और उनके मृत्तिव को भी जो है, आझ याद आप कर लेंगे तो चलिए सभा में आए हैं तांतिम तक बने रहिएगा ट्रेक के दादा के साथ आपको ट्रेक सीखने को भी मिलेगा मज़ा भी आएगा होसी भी आएगा और आपको याद भी हो जाएगा चलिए सर सुरू करते हैं देखे पहिला है का तमहात्मा गांधी इकौन चेप्टर ल का नमौँ हमको यादे है का है कि लएका लएका जानता है कि 789 में महात्मा गांधी जी का जनम हुआ था आप DR भे जानते होंगे 2 अक्टूबर है की नहीं और इनका जो मृत्यू भी आपको पता होगा कि 148 में इनका जो दिहान्थ हो गया था कोई जो है इनने मार दिया था है कि नहीं तो यह तो याद करके जंजटे नहीं है आई ये दूसर का नमबर से देखते हैं दूसर का है डॉक्टर जाकीर हुसेन डॉक्टर जाकीर हुसेन के कर तो डॉक्टर जाकीर हुसेन मुसलिम है और मुसलिम होते हुए कह रहे थें कि नहीं हम भारते में रहेंगे भार कई से करेंगी देखे जो पुराना पुराना डॉक्टर होता था उन पुराना डॉक्टर जो है का उन लोग के हुस्न हुआ करता था हुस्न मतलब का होता है सुन्दर था तब पुराना जबाना में 1897 के हम बात कर रहे हैं उस समय जो डॉक्टर हुआ करते थे उस सुन्दर होत तो उनकोर हुस्न होबे नहीं करता था, हुस्न मतलब सुन्दरता नहीं होता था, 1897 के डॉक्टर यानि डॉक्टर जाकीर हुसेन होबे नहीं करता था, नाम में भी हुस्न आ रहा है मतलब हुसेन, तो डॉक्टर जो होते थे उनका हुस्न नहीं होता था कब? 1897 में, लेकिन ज एकदम सुन्दर सुन्दर डॉक्टर आएं जाकर देखेगा कभी होस्पीटल में एतना सुन्दर सुन्दर डॉक्टर तो डॉक्टर कब के समझेगा कि वह 1879 के बाद के डॉक्टर हैं मतलब 1869 में जो है इनका का हुआ तो डॉक्टर का जो है जो हुसन नहीं थे जो जिनका हांत हो गया थारा सो उनहात्र के बाद जो डॉक्टर राएं उत एक दम उसने पड़ी थें है कि नहीं आप याद रखेगा एक एक बात जो है ट्रिक्स रिलेट कीजिएगा आपको मज़ा भी आएगा चली ताप यह याद कर लिए चली आए तीसरका में मनोहर माल गोंकर माल में मांगता है सब काची के कहता है सब एक चूटकी खाइनी पींच अपे सनप के राइटर मनोहर माल गोंकर आए इनके जनम को जो है हमनी के याद करते हैं देखे इनका जनम हुआ 1913 में ठीक है और इनका देहान थो गया 2010 में तो याद किसे करेंगे तो देखे उनाइ सो ते से ही खाई जा रहा है और ओ घरी के 13 साल के आदमी जो है खाता था है कि नहीं उनाइस सो से खाई जा रहा है और 13 साल के आदमी खाता था तो कुछो नहीं होता था ठीक है कुछो नहीं उनाइस सो से सुरू हो रहा है और 13 साल तक आदमी खा रहा है तो कुछो नहीं हो रहा है आदमे दम मस्त स्वस्थ है कहा है कि पहले आदमी खटता था लेकिन ये घरी के लईकों के देखिए 10-20 साल के लईकों नो खाय लग रहा है ध्यान से जुनियेगा पहले आदमी माल यानि कि ख़ईनी का खाता था ये 5 फिसनप तो उ जो है का तो 1913 में होता था ठीक है यानि कि पहले उनाईसो में 13 साल के लईका भी खाले ता था खईनी यानि उनाईसो 13 में का जो है का हुआ जनम लेकिन अब 10-20 साल के लईकों खाता है खईनी 10-20 साल तो 10-20 साल के लईका जब खईनी खाय गा तो जईहन अपने तेल नापे मतलब कि मिरितिव हो जाएगा तो मनोहर मा गणकर का मृत्युव कब हुआ तो दसभीसाल के लईका खाएगा यानी 2010 में हुआ आ कब खाता था तो नहीं मरता था सब। उनाई सो में जब तेरा साल के लईका खाता था तो नहीं मरता था सब, यानि उनाई सो तेरा में जनम हुआ, आदस बीस साल में खाया तो गईलत तेलना पर अनिद्धु भजार दस में जो है इनका मृतिव हुआ, या कि नहीं मजा वला बात, चलिए एक दम मजा आ रहा होगा चलिए, नेक्स्ट है, मार्टिन लूथर किंग जूनियर, मार्टिन लूथर किंग जूनियर का जनम जो है, उनाई सो उनतीस में हुआ, आए सर, जब हमनी के वो सपना देखेंगे, तराजा बने के, I have a dream, मेरे पास एक सपना है, राजा बनने का, मार्टिन लूथर किंग, ह राजा बने के सपना जो है, हमनी के कब देखेंगे, जब हमनी के उमर उनाई सो से उनतीस साल के बीज में रहेगा, है कि नहीं, राजा हम कब बनते हैं, जब हमनी के, जो है मेच्योर हो जाते हैं, तब सूचते हैं, कि नहीं हम लोग राजा बनेंगे, तो उनाई से उनतीस स बूनेंगे यादमी मार्टिन लूथर किंग बनेंगे यानि मार्टिन लूफर किंग कोब 29-29 साल के उमर में विसें में जन utilized 60 साल में कौनतर राजा बनाई था वान यानि उन्हें से 68 में मृत्तिव है कि नहीं केतना मज़ा वाला ट्रीक है सर आईए बॉटेंड रसिल इसको कैसे याद किये थे तब बॉटेंड मतलब बाटना और बाटना मतलब होता है help करना यानि ideas that have helped mankind के writer बॉटेंड रसिल helped आया था तो help मतलब बाटना यानि बॉटेंड रसिल ideas that have helped man kind के writer हो गएं बॉटेंड रसिल और जो हैं जब हमने के बाटते हैं तो देखे मान के जलिए कि हम आपको दिये कुछ बाटे ला तो हम कहां कहेंगे कि जो बॉगा 72 रुपिया के बाट देना कहां हम कहें हैं कि 72 रुपिया के जो बॉगा बाट देना मतलब कि 1970 में मृत्यू 72 मतलब 1872 में जो है का तो इनका जनम हुआ कैसे हम कहें हैं जो बॉगा यह थी 72 रुपिया के बाट देना कुछ ओ खरीद के तो 70-72 रुपया के, मतलब 970 में, 70 रुपया के कहेंगे, तो 970 में जो है इनका का, तो मिरितिव याद रखेगा, और 1872 में जो है इनका का रखेगा, कि जनम हुआ था, जो बुआ, 70-72 रुपया के कुछ बांट दी है, मतलब 1870 में का, तो 970 में इनका का हुआ, तो मिरितिव ह गया और 1872 में जो है का हुआ, in का जनम हुआ, देखे, next, sega noya, sega noya, अब देखे, sega को हमने के का ही याद किये थे, सुगा से, तो सुगा हम लोग बनाना सीख रहे थे, तो कोब, तो सुगा बनाएंगे, आर्टिस्ट जब आप होंगे, तब है तो सुगा बनाएंगे, तद आर्टिस्ट के राइटर सिगा नोया, अब देखें इसके जनव को कई से याद करेंगे, तनि याद कीजिए, कि आप आप नरसरी कलास में जाते थे उसी समय से सिग्गा बना रहे हैं, सिग्गा मतलब सुग्गा तो इस सुग्गा बना रहे हैं तो नरसरी कलास में आपकी आयू जो है कितना साल होगा, कम से कम तीन साल होगा, हो सकता है कि आप आठ साल के भी होखें, है कि नहीं तो तीन से आठ साल के बीच में अगर आपकी आयू है, मतलब तीन से आठ साल के, तब जो है आप सीखेंगे, मतलब 1883 में जो है जनम हुआ किनका, सुगा मतलब सीखा नोया का, तो इसे तीन साल से उमर से लेके, हमनी के 18 साल तक जो है सीखते हैं सुगा बनायोला, मतलब 1883 तक में जो है का हुआ, तो सिखा नोया का जनम हुआ, और बताइए, आप जो है एक हतर साल के हो गए हैं, ता आप सुगे बनायेगा, नहीं सर, हम कहेंगे कि ए सर, अब तो हमनी के जानवर बड़का बड़का सिरवाख बनायेगे, है कि नहीं, ता 1871 में सिखा नोया का मृत्ति हो गया, फिर से पिर से, तीन से 18 साल, मतलब 1883 में सिखा नोया का जनम, 17 साल में सुगे बनायेगे, मतलब 1901 में इनका देहान थो गया, है कि नहीं, चले, नेक्सट है, जर्मन जर्मन ग्रीर एक बच्चा के जनम हुआ जर्मन में जाके गिरा मतलब एचाइल्ड इस बॉर्न के राइटर जर्मन ग्रीर है ठीक है चलिए इस अब राइटर तो आप एतना याद कर लिये हैं कि दस में दस नमर सब्जेक्टि में मिलान करे वला आता है या गर्दा गर्दा आप लेके आएंगे है कि नहीं लेकिन यह हुआला हमनी के जो है कंफर्म कर लेते हैं कि अबजेक्टि में कहीं से पूछे हमनी के जो है बुखार छुरा देंगे है कि नहीं जर्मन ग्रीर यह बच्चा का जनम होता है कहां गिरता है जर्मन ग्रीर लेकिन अब जनम होगा त कितना साल? तो जर्मनी जाम में वोकड़ा लग जाएगा 49 साल, बापरित, तो 1949 में इनका जर्मन ग्रीर जी का का हुआ, जनम हुआ, ठीक है? कोई से याद रखेंगे? तो यगो बच्छा का जनम हुआ, जर्मनी में जाके गिरा, एक के बर 49 साल के हो गया तब गिरा, यानि 1949 मे जर्मन गृइर जी का कहा हुआ तो जनम हुआ आए बात याद रखेगा ये अभी जर्मन गृइर अभी जिन्दे हैं लगबग 54 साल के हो गया है जर्मन गृइर एको महिला है ठीक है ठीक है याद रखेगा चलिए अब नेक्स्ट है ड्रोथी इल से से ड्रोथी को कई से याद किये थे तब फीरी में प्रेस हो रहा है तो आदमी धोतियों प्रेस करवा लेता है यहाँ फ्री इस दप्रेस के राइटर कौन हो गया है ड्रोथी एलसेयर फिरी में प्रेस हो रहा था इसलिए धोतियों करवा ले रहा था आदमी तो देखिए धोत सो तिरानवे में ड्रोथी यल्सियर्स का जनम लेकिन ए घरी के आदमी के आप देखा दीजिये ता उनाइस से संतावन साल के आदमी भी जो है नहीं पेनेगा संतावन साल के हो गया, बुढ़ा हो गया, फिर भी जीन्स कुर्टा पेनेगा यानि देख लिजी उनाइस संतावन में जो है का हुआ, तो इनका हो गया मृत्यू, फिर से फिर से 18 से 93 साल के आदमी पहले का पेनता था धोती लेकिन आप देखे, संतावन साल के आदमी हो गया फिर भी नहीं धोती पेनेगा तो उनाई सो संतावन में इनका जो है मृत्तिव हो गया कि इनका डुथियल सेयर्ज खा आए नेक्स्ट सर एची बीट से एची बीट यानि एजे बाइट है तो एजे बाइट धर्तिवा बाइट तो द अर्थ के राइटर एची बीट से अब देखे द अर्थ के राइटर एची बीट से तो इनका जनम जो है उनाई सो पाँच में हुआ कईसे हमनी के याद करेंगे तो देखे हमनी के जो है घरे लाइकन होता है तो हमनी के नहीं कभी कभी कहते हैं देखे हमतरा 5 रुपय अई खुता है कते हैं कि नहीं तो ईह यकी ऊड़ी के इसमे लगाना है देखे बीट,"ँब द अर्थ के राइटर एची बीट से बेब तो 5 Prescription को Tech нравится तो 5 में घरे 449 में का जनम हुआ तो यह लाईकहँन का कहेगा कि उने से आई हा, ता कुछ हो लेते आई हा, अब लेते आई हा, 74 बार तोरा हम अभी 5 गुरुपया दे रहें, 74 बार खियाते रहें, ट्रीक रिलेट कीजिए तनी मानी बाइट ता 5 उरुप्या देए थाओं बाइट ता 5 उरुप्या देए थाओं यानि कि एची बीट्स का जनम जो है 1905 में अब कहेगा कि कुछ हो लेते आई हा उने से आई हा ता चवुहत्तर बार तोरा हम पैसे दिहीं तो चवुहत्तर यानि 1974 में इनका का हो गया तो 1974 में मृत्ति हो गया ठीक है और 5 उरुप्या देए थाओं यानि उने से पाँच में जो है जनम हुआ नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट परलेस बक परलेस बक खाली घूमे जाता है घूमना के ट्रैबल तो इंडिया ज्ट्रूए ट्रैबलर्स आइस के राइटर परलेस बक हैं अब देखिए इनका जनम जो है 18 से 1892 में हुगा कईसे याद करेंगे तो देखिए हमनी के जो है माई जब 18 साल के उमर था तब ही घूमे नहीं जाय देती थी अब हमनी के 92 साल के हो गया है ट्रीक रिलेट कीजिएगा इनका हमनी के 92 साल के हो गया है है की नहीं तो देखिए 18 साल के आदमी से लेके 92 साल के आदमी तक के जो है का ता 18 साल में माई कहती है बक नहीं जायगा तुम घूमे ट्रैबल करे यहांनि इंडियर, इस के ट्रैबलर्स की राइटर कौन हो गया, ता परलेसबॉग, ता अठारस साल में घुमे नहीं जयेंगे, ता अच्छा 92 साल के अभ हो गय है, ता 92 साल में भी नहीं ज stellen घुमे अमनी के, मत भूमी है एकदम सीधा गूम के अगरे आ जाना अब तीरषा तीरशी से याद रखेगा तिहतर तेहतर फिर से तनिवानी पौरलेस बोक बोक बाक घुमे नहीं जाएगा अठारफ साल के उमर में घुमे नहीं हो गया तीरचा तीरची घुम ले तो चल जाएगा तेल ना पर यानि 173 में इनका का हुआ है तो मृत्ति हो गया है ठीक है सर अब next and last एंटन चीकाव एंटन चीकाव के जो है जनम कब हुआ 1860 में इसको कई से याद करेंगे तो देखें एंटन चीकाव के कर राइटर है marraze proposal marriage में जाएंगे तो चीक के देखेंगे कि बनिया बनल है की नहीं यानी इनकाव राइटर होैं ठीक है अब देखें इनकाव जब राइटर बनल है यानि 1860 में एंटन चीखव का का हुआ जनम हुआ ठीक है यान कीजिए मैरेज में जाएंगे तो हमनी के जो है का करेंगे चीखेंगे यानि ये मैरेज प्रपोजल के राइटर एंटन चीखव आठारस साल के वह लगी के साधी में 60 प्रकार के बयंजन बना हुआ है यानि 1860 में जनम तब हमी बात कहेंगे अपन दोस्त से कि या reg अठारी साल के वह लड़की के साधी है जिकन आमें 60 प्रकार के भोजन बनल है तमर दोस्तवा का कहेगा कि आरे चार बार हम खईबुक भाई तो चार बार खईबुक यानि कि 1904 में जो है उनका का हुआ तम रित्तिव हो गया है कि नहीं किनका एंटेंची खौजी का जनम जो है 1860 यानि 18 साल की लरकी की साधी में जो है 60 परकार का व्यंजन बना हुआ तमर दोस्त कहेगा भाई चल हम चार बार खईबुक यानि 1904 में जो है उनका का हुआ तम रित्तिव हो गया अब बताईए एकरा से बनिया ट्रिक अगर आपको कहीं योटूब पे मिला है तब आप हमसे कह दीजिएगा कि सर आपका ट्रिक खराब था हमें उमीद है एक बार और अगर इस वीडियो को आप देख लेते हैं तो इनका जनम और मिर्तिव कोभी भी आप जो है नहीं भूला सकते हैं टीक है तो वीडियो आपको अच्छा लगता है सर तो अपन दोस्त में सेर किया कीजिए एक्जाम नजदीक है वो लोग को भी याद हो जाएगा है कि नहीं और वीडियो आप देखें है उसके लिए धन्यवाद